नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों जो दस्तावे सत्यापन का जो कारी है वो कई जिलों में सुरू हो चुका है दोस्तों और दस्तावे सत्यापन की जो दिनांग है अलग अलग बताए गई है दोस्तों ये कौन से जिले की है तो आए दोस्तों द 2021 आज जी का अपडेट है यह देखें दूसकों आपको किस प्रकार से आपने जो दस्तावे सत्यापन है वो करवाना है A से L तक के जो वनमाला में जो आते अभ्यार थी उनको 28 तारीक को दस्तावे सत्यापन करवाना है 9 बज़े से 5 बज़े तक कहा करवाना है B R मिर्धा राज के महविद्याले नागोर में आपको अपने दस्तावे सत्यापन करवाना है तो यह सभी के लिए रहेगा दस्तावे सत्यापन का इस्तान सभी के लिए रहेगा चाहे कोई से भी वनमाला का अभ्यारती हो M से R तक को 29 तो करवाना है और S से G तक के अभ्यारतियों को 30 तारीक को करवाना है समय सबका सेम रहेगा 9 विज़े से 5 विज़े तक आप अपने दस्तावे सत्यापन करवा सकते हो इसके लिए आपको क्या करना होगा ये देखे दोस्तो इसके अंतरकत बताया गया है कि 31 साथ 2021 तक गूगल फोर्म के मादम से उनलाइन आविदन आमंत्र किये गए थे और पूंद या अईस्ता ही भड़ती है और अपने आविदन पत्र में इस्तानिये नागोड जिले का मूल निवासी हो और तिति और समय दस्तावे सत्यापन में तकनीकी योगिता मूल निवास जाती परमान पत्र आ रहां सी रेजिस्टेशन इत्यादी अवन स्वेम के द्वारा परमानी एक फोटो कोपी का सेट लेके जाना है दस्तावे सत्यापन है तो उपस्तित होने है तो तीती समय अभ्यारतियों को विचार नहीं किया जाएगा उसके बाद में अगर कोई जाता है तो उसको सामिल नहीं किया जाएगा इसके अलावा गाई लाइन इसके बताए गई है दस्तावे सत्यापन है तो नागोर जिले के अभ्यारतियों को बुलाया गया है अन्य जिले के अभ्यारतियों को नहीं बुलाया गया है दस्तावे सत्यापन के आने वाले अभ्यारति COVID-19 की पालना करेंगे या था मतलब दो ग किसम स्वास्ते दिगारी नागोर तो दोस्तों बड़ी अपडेट है आपको कहा डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है राज की माविदले नागोर में ताइम दिया गया नुव विचे से पांच वजे तक दिनांक आपको दिया गया 2829 ती तीन दिन होगा आपको डोकुम से उससाब से देख सकते हूं धन्यवाद दोस्तों नागोर जीली के बिहरतियों के लिए धन्यवाद जेहीं जवार्ण